नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel AG masti में। दोस्तों, बहुत ही सीरियस पेस्ट हमारी फसल में लगता है, वो मस्टर्ड की, मस्टर्ड क्रॉप की अगर बात करें, सरसों फसल की बात करें तो उसमें माहू जो है बहुत ही गंभीर और सीरियस पेस्ट होता है। तो क्या है इसकी लाइफ साइकिल, कैसे इसका मैनेजमेंट करना चाहिए, कैसे कैसे ये डेवलप अप करता है, तो इस प्रकार से हम आज सरसों में लगने वाला सीरियस पेस्ट माहू के जीवन चक्र की बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों देखते हैं कैसा है ये कीट, कितना माइनर है, कितना अपना मूवमेंट्स करता है, कैसे कैसे ये पौधे को हानि पहुंचाता है। तो दोस्तों देखते हैं इसका क्या है वैज्ञानिक नाम। दोस्तों देख, इसको माहू को इंग्लिश में बोलते हैं aphid, mustard aphid, mustard aphid इसको बोलते हैं। देखते हैं इसका वैज्ञानिक नाम क्या है। वैज्ञानिक नाम है लिपाइफिस इनिसिम, इनिसिमी करके होता है, लिपाइफिस इनिसिम। तो इसका ये वैज्ञानिक नाम होता है। उसके बाद आता है आर्डर, इसका क्या है, हेमीप्टेरा इसका आर्डर है, हेमीप्टेरा इसका आर्डर है। और इसकी जो फैमिली है एफिडिडी, इसकी फैमिली जो है वो एफिडिडी है। तो हमने क्या देखा, इसका साइंटिफिक नेम देखा और उस साइंटिफिक नेम के बाद आर्डर देखा इसका, उसके बाद इसकी फैमिली देखी। तो ये एफी एफिडिडी फैमिली से बिलोंग करने वाला कीट होता है। और उसके बाद देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन इसका क्या है। तो डिस्ट्रीब्यूशन में हमने ये देखा कि ऑल ओवर इंडिया में ये कहीं भी कीट पाया जा सकता है, जहाँ जहाँ पे मस्टर्ड की खेती होती है। ये पूरे इंडिया में पाया जाने वाला कीट होता है। कौन सा? माहू, जिसको बोलते हो एफिड इंग्लिश में बोलते हैं। फिर देखते हैं इसका होस्ट प्लांट क्या होता है, कौन किस किस पौधे पे ये अपनी लाइफ साइकिल को पूरी करता है। तो उसमें से देखते हैं most Cruciferae plant but mostly mostly of crop needed by the mustard, cabbage, cauliflower. मतलब ये मुख्यतया जो है क्रूसीफेरी फसल की जितनी भी क्रूसीफेरी फैमिली में फसलें आती हैं, बीस उसमें आती हैं क्रूसीफेरी में, उन सभी फसलों में ये लगने वाला कीट होता है। उसके बाद जो मोस्ट होती हैं, मुख्य जो फसलें देखी गई हैं जिस पे इसका ज़्यादा अटैक देखा गया है, तो उन फसलों में मोस्टली कौन-कौन सी हैं, मोस्टली मस्टर्ड है, कैबेज मीन्स गोभी होता है, कॉलीफ्लावर मीन्स फूल गोभी होता है, कैबेज मतलब बंद गोभी, उसके बाद होता है कॉलीफ्लावर मीन्स फूल गोभी। तो ये इसकी जो है मुख्य तीन फसलें होती हैं जिसमें इसका बहुत ही अटैक देखा गया है। बाकी तो हर फसलों में इसका अटैक पाया जाता है, जैसे कि क्रूसीफेरी फैमिली में जितनी भी बिलोंग करती हैं सब्जी वाली फसलें, वो सॉरी सब्जी वाली नहीं, क्रूसीफेरी में जितनी भी फसलें आती हैं।
इसका दूसरा नाम अभी भी चेंज हो गया है, क्रूसीफेरी ब्रेसिकेसी करके नया न्यू नाम आ गया है इसका। तो ये ब्रेसिकेसी में जितनी भी फ़सलें आती हैं उसमें ये मस्टर्ड लग जाती है, जिसमें से मुख्य फ़सलें हमने बता दी, सरसों है, बंद गोभी है और फूल गोभी है। इन सभी फ़सलों में इसका ज़्यादा अटैक देखा गया है। फिर आता है अपीयरेंस क्या है, कैसा दिखता है ये कीट। तो अपीयरेंस में देखते हैं इसको कि यह सूक्ष्म आकार के मुलायम शरीर, चमकीले हरे नाशपाती के आकार के, जिनके शरीर पर एक जोड़ी शॉर्ट बिल्स शॉर्ट ट्यूबुल्स कॉर्निकल या हनी ड्यू या साइफन होती है, जिसे स्कूवेटेड, जिसको सिचुएटेड जिसको सिचुएटेड पीछे हिस्से पर उदर के पाँच से छठे खंड पर होता है। मतलब इसको हमने देखा कि ये दिखने में जो है छोटा सा, बहुत ही छोटा कीट होता है, मुलायम इसका शरीर होता है, चमकीला होता है, शरीर इसका जो है नाशपाती के आकार का होता है, जैसे नीचे डायग्राम हमने बना भी दिया है। शरीर इसका नाशपाती के आकार का होता है, जिसके शरीर पर एक जोड़ी शॉर्ट ट्यूबुल्स पाई जाती हैं, जिसको हनी ड्यू भी बोलते हैं, जिसको साइफन भी बोलते हैं। ये क्या होता है, सिचुएटेड, सिचुएटेड मीन्स स्थित होती हैं कहाँ पे, पीछे हिस्से पे, शरीर के पीछे हिस्से पे, जो उदर का पाँच से छठा खंड है उस जगह पे ये स्थित होते हैं। ये इसका हमने डायग्राम दिया है। तो देखते हैं इसमें क्या हुआ कि मुलायम शरीर चमकीला होता है, चमकदार होता है। तो इस प्रकार से इसका डायग्राम हमने बना दिया है। आप देख सकते हो कि इसका जो आगे का भाग है वो नाशपाती के आकार का होता है और पीछे ये काउडा, काउडा जिसको बोलते हैं, काउडा ये पीछे लगे होते हैं, बहुत ही माइनर होते हैं जिसको काउडा बोलते हैं। तो इस प्रकार का इसका जो होता है ये अपीयरेंस इसका कंप्लीट होता है। उसमें थोड़ा सा अपीयरेंस में शरीर के भाग में दिया गया है कि नाशपाती के आकार का इसका शरीर होता है, शरीर के पीछे होते हैं जो, जो पहचान का सबसे मुख्य लक्षण होता है। मतलब इस कीट को आप इस अकूटा काउडा से आप बहुत ही जल्दी पहचान लोगे कि ये माहू है, क्योंकि इसके पीछे वाले भाग पे ये चीज़ें पाई जाती हैं। ये मुख्य पहचान होती है इसकी। साइज इसका हमने बता दिया कि मुख्यतया ये साइज में होता है, तो साइज इसका क्या है, उसके बाद देखते हैं इसकी लाइफ हिस्ट्री क्या होती है। लाइफ हिस्ट्री में हमने देखा ये लाइफ साइकिल में कि इसकी लाइफ साइकिल जो होती है सीधे बच्चा पैदा करती है, मतलब ये एडल्ट अंडे और लार्वा प्यूपा नहीं देती है, ये सीधे बच्चा देती है। मतलब कि इसकी लाइफ साइकिल में जो है सीधे एडल्ट जो है वो निम्फ को ही देती है, मतलब अंडा नहीं देती, ये सीधे निम्फ पैदा करती है। और एक एडल्ट, एक एडल्ट सात से ग्यारह दिन में निम्फ पैदा कर देती है, जिसकी मात्रा एक से पच्चीस से एक से तैंतीस होती है। तो इस प्रकार से ये सीधे बच्चा पैदा करने की क्षमता इसी में होती है माहू में। एक तो ये माइनर पेस्ट है, बहुत ही छोटा कीट है। उसके बाद क्या होता है कि ये सीधे बच्चे ही दे देती है, निम्फ जिसको बोलते हैं, और वो जाके सीधा नुकसान पहुंचाता है। इसकी लाइफ साइकिल बहुत ही जटिल होती है, सीधे बच्चा पैदा करने की क्षमता इसमें पाई जाती है। तो इसमें आगे देखते हैं क्या, और टाइम भी नहीं लगता है, सात से दस दिन के अंदर ये पूरा बच्चा जो है दे देती है, कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद देखते हैं आगे क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है एडल्ट एंड निम्फ जो है, एडल्ट एंड निम्फ पार्थेनोजेनेटिकली, लेकिन कभी-कभी ओवीरे, ओवीरिटी, ओवीरिटी, ओवोवीरिटी में बच्चे देते हैं। एफिड एक बार में एक सौ पच्चीस से एक सौ तैंतीस निम्फ निकालता है। मतलब इसमें देखा गया है कि इसकी लाइफ साइकिल दो प्रकार से होती, कभी-कभी ये पार्थेनोजेनेटिकली हो जाती है और कभी-कभी ये सीधे निम्फ देती है। मतलब ये कई प्रकार की जो इसमें एफिड्स होती है, ये कभी-कभी बच्चा सीधे दे देती है और कभी-कभी ये सीधे बच्चा ना दे करके दूसरी प्रकार से अपनी जनरेशन को बढ़ा देती है। तो पार्थेनोजेनेटिकली जिसको बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि एक जो एडल्ट होता है वो एक से पच्चीस से एक से तैंतीस अंडे देता है और जो अंडे सात से दस दिन के बाद प्रौढ़ बन जाते हैं, एडल्ट बन जाते हैं। इस प्रकार दिया है, इस प्रकार एक साल में इनके द्वारा पैंतालीस पीढ़ी पूरी हो जाती है। समझो कितना सीरियस पेस्ट है भाई। ये जो है एक साल में पैंतालीस अपनी जनरेशन को कंप्लीट कर लेती है, इतनी फास्ट इसकी लाइफ साइकिल चलती है। आज तक इतनी फास्ट लाइफ साइकिल शायद हमारी फसलों में नहीं लगती है। तो इसलिए एफिड का बहुत ही रोल होता है हमारी फसल में, कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाती, कैसे कैसे क्या करती है। तो हमने देखा कि इसकी 45 पीढ़ी एक साल में कंप्लीट हो जाते हैं। कीट दिसंबर से मार्च तक अधिक सक्रिय रहता है और गर्मियों में शुरू होते ही यह पहाड़ी क्षेत्रों में चला जाता है या प्रवास कर जाता है, माइग्रेट कर जाता है।
और वहाँ क्यों जाता है कि इधर गर्मी पड़ जाती है। उसके बाद वहाँ पे जो है होस्ट की तलाश में, भोजन की तलाश में क्लाउडली कोल्ड का होना ज़रूरी है। ये वहीं पे डेवलप करती है जब मौसम नम होता, बदली छाई होती है, उसी टाइम ये अटैक करती। वही दिया गया है कि मौसम कैसा होना चाहिए, क्लाउडली कोल्ड, मतलब कि बदली और ठंडा वाला मौसम होना चाहिए, तभी ये अपने को सरवाइव कर पाती है। तो ये भोजन की तलाश में पहाड़ी इलाकों में माइग्रेट कर जाती है, चली जाती है। बारबेनी, बारबेनी क्या होता है? बारबेनी, क्योंकि बारबेनी पौधे पहाड़ी का वह पौधा है जहाँ पे 20 डिग्री सेंटीग्रेड ताप होता है और ये वहाँ जीवित रहते हैं। मतलब बारबेनी जो पहाड़ी इलाकों में पाई जाने वाली एक पौधा होती है, जहाँ पे ये अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने लगती है, क्योंकि वहाँ पे टेम्परेचर दिया गया है 20 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इसलिए 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये आराम से अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर लेती है। उसके बाद देखते हैं कि ये इसीलिए ये वहाँ पे माइग्रेट कर जाती है, इधर गर्मी सह नहीं पाती है और चली जाती है, और इधर पे वैसे फिर आ जाती है, जैसे कि मौसम ठंडा हुआ, बदली आई और वो आ गया। तो और बाकी ये बता दें कि मस्टर्ड जो है रबी क्रॉप की फसल होती है, तो रबी सीजन में आते मौसम ठंडा होता है उधर नवंबर में, तो ये उधर आ जाती है। तो इसके बाद देखते हैं इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या होती है। तो निम्फ और एडल्ट दोनों पौधे को, पौधे से रस चूसने का कार्य करते हैं। पौधा पॉपुलेशन डेंसिटी अधिक होती है, इनके प्रभाव से पौधा कमज़ोर, छोटा आकार, पत्ती सिकुड़ तथा फूल गिरना, कली न लगना मुख्य लक्षण है। इनके प्रभाव से 80% का नुकसान देखा गया है। समझिए आप भाई कि इसमें पहली बात तो क्या है कि इसमें जो है निम्फ और एडल्ट दोनों ही नुकसान पहुंचाते हैं। क्या? पौधे से, पत्ती से, पौधे के पत्ती से रस चूसने का कार्य करते हैं। और पौधा जो है पॉपुलेशन डेंसिटी अधिक होती है, क्योंकि कई जगह पे क्या होता है कि हम लोग फसल को बोते हैं, लाइन में तो बोते नहीं हैं, फसल को ऐसे डाल देते हैं ब्रॉडकास्टिंग विधि से, छिटकवा विधि से। तो इस प्रकार से इसमें पौधा जो है बहुत ही पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ जाती है, सघनता बढ़ जाती है इसकी, इसीलिए ये बहुत ही जल्दी सरवाइव कर जाता है। इस पौधे से उस पे, उस पे से इस पे, तुरंत ये बहुत कम समय में, कुछ ही दिनों में पूरी की पूरी फसल कवर कर लेती है। इसके प्रभाव से पौधा छोटा हो जाता है, पौधा छोटा हो जाता है, पत्ती सिकुड़ जाती है, फूल गिरने लगते हैं ये, और फली लगती नहीं है। यही इसके मुख्य लक्षण होते हैं, जिसके प्रभाव से 80% का नुकसान देखा गया है। किसके? सिर्फ एफिड की वजह से। समझो आप कितना ये सीरियस पेस्ट है। उसके बाद देखते हैं मैनेजमेंट क्या है इसका। मैनेजमेंट में मैनेजमेंट में वोडा लियोबीटल, मतलब मैनेजमेंट इसका वो दिया गया है, बायोलॉजिकल मेथड से इसका कंट्रोल किया गया है। तो बायोलॉजिकल में दिया है ओडा लियोबीटल, रोडालिया कार्डेन, रोडालिया कार्डेन, रोडोलिया, रोडोलिया कार्डेन। ये क्या होता है? ओडालियो बीटल का वैज्ञानिक नाम है Rodolia cardeni. Lady bird beetle जो कि Coccinella symptom punctata, lady bird beetle के कंट्रोल जो है कॉक्सिनेला सिम्पटम पंक्टाटा इसका वैज्ञानिक नाम है। और ये क्या होता है? क्राइसोपा स्पीसीज और सिरोफिड स्पीसीज। ये कई इंसेक्ट होते हैं, कीट होते हैं जो हमारी फसल को, माहू को खाने का कार्य करते हैं। तो इसमें से उसके वैज्ञानिक नाम दिए गए हैं Odalio beetle, lady lady bird beetle और क्राइसोपा स्पीसीज और साइरफी स्पीसीज, सिरफी, सिरफिड, सिरफाइड स्पीसीज। तो इस प्रकार से इसका बायोलॉजिकल कंट्रोल किया जा सकता है। इन सभी कीटों को अपनी फसल में छोड़ दें हम तो ये माहू को खाने का कार्य करती है। उसके बाद देखते हैं कि हम इसका वो तो बायोलॉजिकल कंट्रोल हो गया, और उसके बाद देखते हैं कि इसका कॉक्सिनेला मेनियोलेचस, मेनियोलेचस सिक्स माकुलेटस, सिक्स माकुलेटस इनकी स्थिति में नुकसान नहीं पहुंचता है। ये जैसे कॉक्सिनेला स्पीसीज के कीट बायोलॉजिकल कंट्रोल में यूज किए जाते हैं, जिससे हमारी फसलों को नुकसान नहीं पहुंचता। उसके बाद आता है यूज केमिकल। को केमिकल, बहुत सारे केमिकल आजकल माहू को मारने के लिए मार्केट में भी आ गए हैं, फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट केमिकल हैं जिनका हम नाम ले लेते हैं। मैलाथियान T C C, phenol dust, phenol dust दो प्रतिशत, इंडोसल्फान पैंतीस सी सी, क्लोरोपायरीफास बीस सी सी, डाईमेथोएट थाइमेथोएट बीस सी सी, एमेडाक्लोप्राइड बी दो सौ एस एल, मेथोमिल चालीस प्रतिशत, मेथोसिस्टाक्स मेटासिस्टाक्स, नीम ऑयल एक लीटर प्लस पाँच सौ ग्राम डिटर्जेंट छः सौ लीटर वाटर में मिला करके इसका यूज करना चाहिए। उसके बाद बीटी फार्मूलेशन एज रिक्वायर, जैसे जैसे उसकी ज़रूरत हो तो बीटी फार्मूलेशन का भी यूज आप कर सकते हो।
उसके बाद देखते हैं कुछ अलग से इसमें पहचान दी गई है माहू के बारे में, देख लेते हैं क्या होता है कि शरीर छोटा है परंतु खाना कैसे खाती है। समझने वाली बात है, इतना ज़्यादा ये माइनर कीट होता है, ये अपने भोजन को कैसे पौधे से रस चूसने का कार्य करती है, ये यहाँ पे टेक्निकली थोड़ा जानने की आवश्यकता होती है। तो आपको अब बता दें, हम आ गया तो बता दे रहे हैं, क्योंकि यह चल नहीं सकती, ये जहाँ पे रहती वहीं पे चिपकी रहती है और वहाँ से उड़ तो सकती है पर चल नहीं सकती है। जब यह भोजन खाना से, खाने से पहले, जब यह भोजन खाने से पहले लार निकालती, जिस जगह पे बैठी होती है वहीं पे लार निकालती है, जिसमें पेक्टिनेज एंजाइम होता है। इसकी लार में पेक्टिनेज एंजाइम होता है जो सेलवाल का एक भाग होता है। जो जिस जगह पे ये बैठी है पौधे के, उसी जगह पे जो ऊपर की कोशिकाएँ होती हैं उसी में लार वहीं पे छोड़ती है। लार में इसकी पेक्टिनेज एंजाइम होता है और पेक्टिन, पेक्टिन से पेक्टिनेज पेक्टिन निकलती है इसकी सेलवाल से। सेलवाल पौधे में होती है और सेलवाल में होता है पेक्टिन। पेक्टिन पे ये लार डालती है और लार जाके पेक्टिनेज एंजाइम में बदल जाती है। पेक्टिनेज एंजाइम उस पर कार्य करता है और पेक्टिने, पेक्टिनेज निकलने से उस स्थान को मुलायम करने का कार्य करता है, जिससे वह भोजन को ग्रहण कर लेती है या वहाँ से रस को चूस लेती है। हमने क्या देखा कि कीट माहू जहाँ पे बैठा है, आपको बता दें अलग से थोड़ा सा, कीट जहाँ पे बैठता है वहीं पे उसकी दीवार को वहीं पे अपनी लार डालती है। उस लार से जो वहाँ की सेलवाल होती है, कोशिका दीवार होती है, उसको वहाँ पे लार, लार डाले, उसको क्या हुआ, वहाँ से लार से पेक्टिनेज एंजाइम निकला। उस पेक्टिनेज एंजाइम के द्वारा वहाँ की पौधे की उस भाग को मुलायम कर देते हैं और मुलायम करने के बाद वहाँ से ये एफिड जो है रस चूसने का कार्य करने लगती है। तो इस प्रकार से ये भोजन करती है। दोस्तों आपको बता दें कि इसमें से अभी दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार उन्नीस का जो एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें कीट के जो ये होते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल, इनके वैज्ञानिक नाम पूछे गए थे। एफिड में ऐसे कौन कौन से कीट हैं जिनको डालने से बायोलॉजिकल कंट्रोल किया जा सकता है एफिड का। तो इसमें आपको मिला है तो एक बार ध्यान रखें, वोडालियो बीटल, लेडी बर्ड बीटल और क्राइसोपा स्पीसीज और सिरिस्फिड स्पीसीज, साइरिफिड स्पीसीज। तो ये है रोडालिया कार्डन कार्डानेल्स और कॉक्सिनेला सेप्टम पंगटाटा और ये इसके वैज्ञानिक नाम हैं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आज का, एक बार लाइक शेयर कमेंट्स करें। एक बार बहुत बहुत धन्यवाद और अगले मिलते हैं आपके अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।